Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, वेटनरी counseling का रिजल्ट आ चुका है। first round counseling का category वाइज मैं आपको यहां पर रिजल्ट बता देता हूं। जो cutoff है वो हम जो आशा कर रहे थे उससे काफ़ी डाउन गई है। तो एक बार हम cutoff देख लेते हैं, उसके बारे में इसके बाद में चर्चा करेंगे cutoff इतनी डाउन क्यों रही है। तो देखते हैं, सबसे पहले जो cutoff रही है यूआर की, हम government कैटेगरी की कॉलेज हैं, जो government कैटेगरी की कॉलेज हैं उनकी cutoff देख लेते हैं। तो 63,311 रैंक जिसके 526 मार्क्स थे, आइजोल मिजोरम का government कॉलेज मिला है। इसके बाद जो private सेक्टर के कॉलेजेज हैं वो 83,539 रैंक जिसके मार्क्स 501 थे, जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट को इसमें अरावली वेटनरी कॉलेज सीकर मिला है। तो ये तो हो गई जनरल की बात। अब हम बात करते हैं ओबीसी की government seat. ओबीसी की जो government seat है वो 79,088 रैंक पर जिसके 506 मार्क्स थे उसको कोटला मिला है। इसके बाद में private सेक्टर की जो कॉलेजें हैं 99,786 रैंक जिस कैंडिडेट के 483 मार्क्स थे उसको अरावली सीकर मिला है। तो ये ओबीसी कैंडिडेट को मिले हैं। अब ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की बात करें तो government सेक्टर की जो कॉलेजें हैं 73,500 रैंक पर जिसके 513 मार्क्स हैं, रामायण पट्टी कॉलेज मिला है। इसके बाद private सेक्टर की 93,839 रैंक पर जिसके 490 मार्क्स थे, अरावली सीकर मिला है। इसी प्रकार से एससी कैटेगरी government सेक्टर की कॉलेज 1,61,015 रैंक पर जिसके 425 मार्क्स थे, श्रीनगर कश्मीर का वेटनरी कॉलेज मिला है। private सेक्टर की बात करें तो 1,71,459 रैंक पर जिसके 417 मार्क्स थे, अरावली वेटनरी कॉलेज सीकर मिला है। एसटी कैटेगरी की government सेक्टर की बात करें 1,71,826 रैंक पर जिसके मार्क्स थे 416, आइजोल मिजोरम का वेटनरी कॉलेज मिला है। वहीं private सेक्टर की बात करें एसटी कैटेगरी के लिए तो 1,73,731 रैंक पर जिसके 415 मार्क्स थे, खालसा medical college पंजाब का, सॉरी खालसा वेटनरी कॉलेज पंजाब का मिला है private सेक्टर का कॉलेज। तो ये category wise cutoff है first round की, और ये इतिहास में पहली बार हुआ है कि ayush से वेटनरी की cutoff डाउन रही है।
नहीं तो वेटनरी की cutoff ज़्यादा रहती है, ayush की cutoff कम रहती है। लेकिन इस बार काफ़ी सारे फैक्टर्स ने काम किया है, जैसे कि आने वाले समय में 50 परसेंट जो private कॉलेजों की seat है medical कॉलेजों की, वो government fees पर होंगी, तो ये भी एक बड़ा फैक्टर था। दूसरा फैक्टर ये था कि अभी एग्जाम भी नज़दीक आ रहा है 22 का, ये भी एक बड़ा फैक्टर था जो cutoff डाउन जाने का। लेकिन इतना जरूर हो सकता है कि जो first round की cutoff गई है उसके इक्वल में second राउंड की cutoff भी जाए या इससे ऊपर भी जा सकती है। second राउंड की cutoff वेटनरी की second राउंड की cutoff इससे ऊपर भी जा सकती है, क्योंकि अभी भी कुछ स्टूडेंट वेट कर रहे हैं medical के stray vacancy round का, और वेट किया था उन्होंने mop up का, क्योंकि mop up का रिजल्ट आया नहीं था तब तक जब तक कि चॉइसें फिल हो गई थी इसकी। इसके बाद दूसरी बात यह है कि इस बार second राउंड में registration होने की वजह से, second राउंड में भी registration होने की वजह से वेटनरी के first round में स्टूडेंट ने registration नहीं किया है। वेटनरी के second राउंड में काफ़ी स्टूडेंट registration करेंगे, और जब काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट registration करेंगे तो second राउंड में cutoff इसके इक्वल या फिर हाई जा सकती है। तो ये एक अपना थोड़ा सा एनालिसिस था इसके बारे में, cutoff के बारे में। बाकी जैसे अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।